जो नसीब में है वो चल कर आएगा, जो नहीं है वो आकर भी चला जाएगा, जिंदगी को इतना सिरियस लेने की जरूरत नहीं है दोस्तों, यहां से जिंदा बच कर कोई नहीं जाएगा, एक सच है कि अगर जिंदगी इतनी अच्छी होती, तो हम इस दुनिया में रोते रोत लेकिन एक मीठी सच ये भी है, अगर ये जिंदगी बुरी होती, तो हम जाते जाते लोगों को रुला कर नहीं जाते, आपके पास मारूती हो या BMW, रोड वही रहेगी, आप एकोनोमी क्लास में सफर कर रहे हो या बिजनेस में, आपका वक्त तो उतना ही कटेगा, आप टा साफधान रहे, क्योंकि जरूरतें पूरी हो सकती है, तिरिष्णा नहीं, एक सच ये भी है कि पैसे वालों का आधा पैसा तो ये जताने में चला जाता है, कि वे भी पैसे वाले हैं, दुनिया का कोई साभी पीर पंडित हमारा भाग के नहीं बदल सकता, शिर्फ नाम की कम कर कबरिस्तान का लगा लिया करो, वहां आपसे भी बेतर इंसान मिट्टी के नीचे दफन है, तकलिफ हैं तो हजारों हैं इस जवाने में, बस कोई अपना नजर अंदाज करे तो बरदास्त नहीं होता, चेहरों पर मुस्कान दिलों में लेकर खाई बैठे हैं, करके सारे लोग हिसाबे पाई पाई बैठे हैं, आज वसीहत करने बैठे हैं बाबुजी दौलत की, घर में पहली बार इकठे सारे भाई बैठे हैं, अकेले राने का भी एक अलग सुकून है, ना किसी की वापस आने की उम्मिदें और ना किसी की छोर जाने का डर, पके हुए फल की तीन पहचान होती है, एक वो नर्म हो जाता है, दूसरा वह मीठा हो जाता है, और तीसरा उसका रंग बदल जाता है, इसी तरह से अच्छे परिपक्क व्यक्ति के भी तीन पहचान होती है, पहली उसमें नम्रता होती है, दूसरा उसकी बानी में मिठास होती है, और तीसरा उसके चेड़े पर आत्म विश्वास का रंग होता है लोग आप व्यवारिक नहीं व्यवसाइक हो गए हैं संबंद उससे ही मधूर है जिनसे मुनाफा अधिक है कोडे से एक अच्छी बात सीखने को मिली है जब जीवन में कोई रास्ता ना दिखाई दे रहा हो तो भहुत दूर तक देखने की कोशिस व्यर्थ है धीरे धीरे एक एक कदम चलते चले जाओ रास्ता खुलता जाएगा खुशियां कम और अर्मान बहुत हैं जिसे भी देखा परेशान बहुत हैं करीब से देखा तो निकला रेत का घर मगर दूर से इसकी सान बहुत है कहते हैं सच का कोई मुकावला नहीं मगर आज जुट की पैचान बहुत है मुश्किल से मिलता है सहर में आदमी यू तो कहने को इंसान बहुत है उरा भी दो सारी रंजी से इन हवा में यारो छोटी सी जिंदगी है नफरत कब तक करोगे घमन न करना जिंदगी में तकदीर बदलती रहती है सीशा वही रहता है बस तस्वीर बदलती रहती है